नमस्कार स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम कविता Aao Milkar Bachaye इसका काव्य सौंदर्य बताते हैं। वैसे तो आपने कविता पढ़ते समय समझ ही लिया होगा कि कविता में उर्दू मिश्रित खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है। कविता मुक्त छंद में लिखी हुई है, मीन्स छंदबद्ध नहीं है और ना ही इसमें तुकांत शब्दों का प्रयोग किया गया, मीन्स राइमिंग वर्ड्स आपको नहीं मिलेंगे। उर्दू मिश्रित खड़ी बोली है और भाषा प्रवाहमयी है, मीन्स एक फ्लो में जाती है कविता। सबसे बड़ी बात है भाषा आडंबरहीन है, मीन्स ज़बरदस्ती भाषा को सजाने के लिए उसमें अलंकारों का प्रयोग ठूसा नहीं गया। भाषा बहुत सरल और सहज है, इसीलिए पढ़ने में बहुत आनंद भी आता है क्योंकि इजीली समझ आ जाती है। साथ ही कवित्री का एक आह्वान है अपने झारखंड के लोगों के लिए कि वो अपनी संस्कृति को बचाएं, तो अपनी संस्कृति के प्रति जो उनका प्रेम है वो खुलकर सामने आता है। और ये आधुनिक काल की कविता है। सो स्टूडेंट्स, आप लोग इस कविता का काव्य सौंदर्य अपनी कॉपी में लिख लेंगे, क्वेश्चन आंसर्स अपनी कॉपी में लिख लेंगे और जो समझ नहीं आएगा वो आप व्हाट्सएप से पूछ सकते हैं। नमः शिवाय।